दोस्तों, himguard electronics में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे दोस्त ने पूछा कि हमें कौन सी पाइप यूज़ करनी चाहिए या किस ब्रांड की पाइप यूज़ करनी चाहिए। दोस्तों, आरओ सिस्टम में फ़िल्टर आप कितने भी अच्छे लगा लो, पंप कितना भी अच्छा लगा लो, हर चीज़ अच्छी क्वालिटी का लगा लो, अगर पाइप हल्की क्वालिटी की लग जाए तो पूरे फ़िल्टर की वो जो रनिंग परफॉर्मेंस है वो कम कर देती है, क्योंकि जैसे जैसे टाइम निकलता जाता है तो इसके अंदर कचरा जमा होना शुरू हो जाता है और उसकी वजह से ये ख़राब हो जाती है। जब भी हम फ़िल्टर की सर्विस करते हैं तो उसके साथ साथ जो पाइप्स हैं वो भी हमें बदलते रहना चाहिए। दूसरी बात, जो पाइप है वो फूड ग्रेड हो और साथ में फ्लेक्सिबल हो, ताकि जब हम बेंड करें वो टूटे ना, एज it is ही रहे, लीक ना करे, टूटे ना, और फ्लेक्सिबिलिटी बेहतर हो। जितनी फ्लेक्सिबल पाइप होगी उतनी उसकी लाइफ ज़्यादा होगी, और जो ब्रेकेबल होगी, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी जिसकी नहीं होगी, तो वो जल्दी टूट जाएगी। जैसे जैसे एक दो साल होंगे तो पाइप टूट जाएगी। तो जब भी हम पाइप यूज़ करें, अच्छी क्वालिटी की यूज़ करें, सी सी के की यूज़ कर लें, टोटल केयर की यूज़ कर लें, वन बाई फोर साइज़ की है और ये भी वन बाई फोर की है, इसी तरह इससे बड़ी आती है थ्री बाई एट की। अगर आप स्टार्टिंग में ही स्पन फ़िल्टर लगा देते हैं तो इससे जो कचरा है वो आगे नहीं जाता है पानी में से, सिर्फ पानी ही प्योर आगे जाता है, कचरा इसमें ट्रैप हो जाता है और पाइप की जो लाइफ है वो बढ़ जाती है। तो अगर आप अगर फ़िल्टर की पाइप की लाइफ बढ़ाना चाहते हैं तो time to time pre filter ज़रूर चेंज करें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए himguard electronics और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस करें। अगर आप रिपेयर या डीलर हैं तो अपनी सुजेशन ज़रूर देते रहें। Thank you.